नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिर्परिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बहद ही महतो पून जानकारी ले करके जी हाँ कान में जमी मेल को साफ करने के हम आपको साथ घरिलू उपाय वता रहे हैं कान में वैक्स का जमना एक प्राकृतिक तरीका है शरीर को बचाने का यह कानों की नली में आने वाली गंदगी और बैक्टिरिया को बढ़ने से रोकता है लेकिन ज्यादा वैक्स का भर जाना भी ठीक नहीं होता है इससे कानों में कम सुनाई देने लगता है और कानों में दर्द भी होने लगता है हमारे कान तब तक ब्लॉक हो जाते हैं जब मैद कठोरता से जम जाती है और वो अपने आप बाहर नहीं निकल पाती है ऐसे में कई लोग रूई की तीली से या फिर किसी महीन चीज़ से उसे बाहर निकालने की कोशिश करने लगते हैं जो की घा तक हो सकता है कानों से मेल को साफ करने का एक सबसे अच्छा तरीका है कि नहाने के बाद कान साफ करें इससे काफी आसानी होती है क्योंकि नहाने के बाद वैक्स नर्म हो जाती है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो लोग बहुत ज़्यादा एरफोन इत्यादी का प्रयोग करते हैं उनको इसकी ज़्यादा समस्या होती है आज हम आपको ऐसे आसान से घरेलू तरीके बताएंगे जिसकी मदद से आप कान में जमी मैद यानि की वैक्स को आराम से बाहर निकाल सकते हैं आईए बताते हैं आपको सबसे पहले तो जानते हैं कि कैसे हम जानेंगे कि कान में प्रोब्लेम होनी अश्टार्ट हो गई है तो कान में दर्द होता है कान भरा भरा सा लगता है कानों में आवाज आना जैसे कुड़ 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 की इस तरह की आवाज आ रही हो कान में या कानों से कम सुनाई देने लगे तो आईए उपाय बताते हैं सबसे पहले आधा कप हलके गर्म पानी में एक छोटा चमच नमक घोल लीजिए फिर उसमें छोटा सा रूई का टुकड़ा भिंगोई है और उसे कानों में निचोड दीजिए कान में पानी अच्छी तरह से च गोल बनाएं इस बात का ध्यान रखें कि हाइड्रोजन प्याराक्सवाइड की मात्रा तीन परसेंट से ज्यादा नहीं तो घातक हो सकता है अब इसकी कुछ एक बूंद कान में डाल लीजिए और कान में अच्छी तरह से चली जाने दीजिए उसके बाद कान को पल्टें औ बेबी ओयल का प्रियोग कर सकते हैं आप चाहें तो कान से गंदगी को निकालने के लिए बेबी ओयल या फिर मिनरल ओयल की कुछ एक बूंदे कानों में डाल सकते हैं इसके बाद कान में रूई लगा लें जिससे तेल बाहर ना निकले तेल कान के वैक्स को मुलायम कर इससे भी कान साफ हो जाता है, इसके अलावा ओलिव ऑएल की दो तिन बुंदे कानों में डालें, इससे कानों की मैद मुलायम हो जाएगी, ऐसा रात को सोने से पहले करें, तिन से चार दिनों तक ऐसा करने से कान बिल्कुल साफ हो जाएगा इसके अलावा कानों में थोड़ा सा गर्म पानी डालें और कुछ सेकेंड के लिए ऐसे ही छोड़ दें गर्म मतलब कि आपको खुनकुना पानी डालना है जो कि स्कीन बरदास कर सके ऐसा नहीं कि बहुत कर्म पानी डाल देना है इसके बाद इसे बाहर निकाल लेना है इसके अलावा प्याज को बफा कर उसका रस निकाल लें ड्रोपर की मदद से इसकी कुछ एक बुंदे कान में डालें ये भी आपके लिए beneficial साबित होगा लेकिन इसके साथ साथ कुछ एक सावधानिया बरतना भी बहत जरूरी है कान बह सफाई करें कान में जब भी कुछ प्रोब्लेम लगे तो आप डॉक्टर से परामर्स लें जब भी कोई प्रोब्लेम लगे तो और अगर आप यूज कर रहे हैं किसी भी चीज को कान को साफ करने के लिए तो ध्यान रखें कि डीप न ले जाए यानि कि गहराई तक कान में चाहें कॉटन बड़ आप ले रहे हों यानि कि एर बड़ या कैसे भी कान की सफाई कर रहे हों आपको कान के अंदर यानि कि sensitive parts पे नहीं डालना है नहीं तो आपका कान खराब हो सकता है आपको सुनने में भी problem हो सकती है कान में घाव बन सकता है इसलिए कभी भी कान में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों